हेलो बच्चों, नमस्कार। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है बहुत अच्छे होंगे। और बच्चों, हमारा चैप्टर चल रहा है टाइम एंड डिस्टेंस का ही पार्ट होता है हालांकि रेलगाड़ी भी, पर बच्चों रेलगाड़ी अपने आप में एक बहुत ही बढ़िया, मज़ेदार, बहुत ही आसान सा चैप्टर है। और आपने देखे होंगे कि रेलगाड़ी के क्वेश्चंस भी आपके एग्जाम में खूब पूछे जाते हैं, खूब। ठीक है, तो <clears throat> इसको हम बिल्कुल बेसिक से लेकर के चलेंगे कि ट्रेन के क्वेश्चंस किस किस टाइप के होते हैं और कितने तरीके से इसके पूछने के तरीके हैं, और जो बोट एंड स्ट्रीम और ट्रेन संबंधी क्वेश्चंस आए हैं आपके एग्जाम में वो करीब तेईस सेटों में पच्चीस क्वेश्चंस हैं, यानी किसी में ट्रेन का, किसी में बोट का, किसी में ट्रेन का, किसी में बोट का, इस टाइप से आए हुए क्वेश्चन हैं। ठीक है, तो मतलब क्वेश्चन तो आता है बच्चों। अब <clears throat> और दोनों ही बहुत आसान चैप्टर हैं, दोनों ही बहुत आसान चैप्टर हैं, इसलिए आपको बहुत अच्छे से करना है। तो मैं इन दोनों के चैप्टर को करने के बाद ही आपको दोनों से मिक्स क्वेश्चन कराऊंगा जो यूपीएसआई में आए हुए हैं। तो हमारा ट्रेन जो चैप्टर है बहुत छोटा चैप्टर है, कल हम इसे ख़त्म कर रहे होंगे, आज शुरू कर रहा हूँ और कल आधी क्लास तक ये झेल पाएगा। ठीक है, और फिर कल हम बोट एंड स्ट्रीम की भी शुरुआत कर देंगे बच्चों। ठीक है, फिर इसके बाद ब्याज का चैप्टर हमारा रह जाता है, यानी इंटरेस्ट का, और फिर वो एडवांस के दो चार चैप्टर जो भी एक्स्ट्रा हैं, टू डी, थ्री डी या परमुटेशन कॉम्बिनेशन, प्रोबेबिलिटी और सेट्स ऑफ थ्योरी, यही चैप्टर्स बचते हैं यूपीएसआई के मैथ्स में, और इनके अलावा कुछ भी नहीं है जो हमने ना किया हो। चलिए तो बच्चों, उम्मीद रहेगी हमें कि हम तीस अप्रैल तक शायद कोर्स को ख़त्म कर दें, है ना, मैथ्स के को। नहीं भी हो हो सकता है क्योंकि कुछ नए चैप्टर्स हैं तो बहुत बेसिक से और बहुत अच्छे से समझाने हैं, क्योंकि बहुत सारे बच्चे उनको पहली बार पढ़ रहे होते हैं। हाँ <clears throat> और बच्चों एक बहुत खास जानकारी ये कि परसों सुबह नौ बजे वाली क्लास आप ज़रूर लेना, यूट्यूब पर होगी मूल विधि की क्लास। संडे आप लोगों की भी छुट्टी है, तो आपसे भी यही कहना चाहूँगा कि जो आपको बेसिक लॉ आप तक आपने आज तक पढ़ा है नवीन सर से, बहुत सारे बच्चे बाद में भी जुड़े हैं जिन्होंने आईपीसी नहीं पढ़ी है, तो आपसे भी कहूँगा कि वो आईपीसी की क्लास लें ताकि आपको ये पता चल जाए कि हमें आईपीसी पढ़ना कितना है, एक्चुअल में अगर रिवीजन करना है तो कैसे करना है। तो बच्चों वो आईपीसी अपने आप में कंप्लीट होगी। छः घंटे में अगर कोई आईपीसी कंप्लीट करा रहा है तो इसका मतलब वो मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ें सारी की सारी आपको दे रहा है, कुछ भी उसमें इम्पोर्टेंट छोड़ ही नहीं रहा है।
ठीक है, तो इसका मतलब है कि आप छः घंटे में एक कंप्लीट ज्ञान लेकर अपने अंदर बैठोगे आईपीसी का। ठीक है, फिर छः घंटे के अंदर ही सीआरपीसी अगले संडे में हो जाएगी। इसी वजह से हमारा जो टेस्ट है वो इस संडे होना था यूपीएसआई का, अब मंडे होगा और सुबह सात बजे इसी क्लास में होगा बच्चों। ठीक है, तो आप अपने मॉक टेस्ट के लिए भी रेडी रहें। इस वजह से मॉक टेस्ट इतना जल्दी इस बार लिया जा रहा है, नहीं तो पंद्रह दिन में होता है, क्योंकि इस बार स्कोर उतना नहीं रहा था कि बच्चे डिमोटिवेट ना हो और अपने रिदम में बने रहें। तो क्योंकि कई बार ऐसा होता है अनएक्सपेक्टेड पेपर आता है तो हमें वो डिमोटिवेट कर देता है, जबकि अनएक्सपेक्टेड से आपको लड़ने की क्षमता आनी चाहिए, क्योंकि पेपर का कुछ नहीं पता कि वो क्या आपके लिए मुश्किल खड़ी कर दे। ठीक है, तो मॉक टेस्ट आपका मंडे में है सुबह सात बजे। चलिए बच्चों, तो शुरुआत करते हैं अपने ट्रेन के चैप्टर का। तो बच्चों इसमें थोड़ा सा मैं बेसिक आपको बता दूं पहले। देखिए इसमें एक तो सिंपल क्वेश्चन बच्चों ये होते हैं कि कोई ट्रेन होती है, ये मान लीजिए कोई ट्रेन है, ट्रेन, और ये किसी मान लीजिए किसी खंबे को पार करे या किसी आदमी को पार करे, और ये आदमी खड़ा हो, चल नहीं रहा हो, ठीक है भाई, खंबा पार करे या आदमी पार करे, खंबा तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि चल रहा हो, खंबा तो खड़ा ही होगा, और आदमी को बोले खड़े व्यक्ति को पार करे। या कई बार आपको हो जाता है कि यही ट्रेन किसी प्लेटफार्म को पार करे, ये प्लेटफार्म है, तो ये तीनों चीजें क्या हैं बच्चों, स्थायी हैं, एक ही जगह रुकी हुई हैं। प्लेटफार्म भी अपनी जगह से कहीं नहीं जा रहा ना, खड़ा व्यक्ति है ये, इसको बोलेंगे खड़ा व्यक्ति। और यही कंडीशंस बच्चों होती हैं अगर स्थायी चीजों की बात करूं, प्लेटफार्म की जगह पुल भी हो सकता है और ये खंबा है। तो बच्चों अगर इन तीन चीजों को ट्रेन से पार करवाना है तो आप थोड़ा सा, आपको पता ही होगा अगर आपने थोड़ा सा भी इसको पढ़ा है कि भाई इस ट्रेन से अगर मुझे ये खंबा पार करवाना है तो आप कभी भी ना टाइम कब देखोगे ट्रेन का, खंबे के पास जब आ जाएगी ट्रेन का इंजन आ जाएगा तो आप टाइम देखना शुरू कर दोगे कि भाई देखते हैं खंबा कितनी देर में पार होगा। स्टार्ट स्टॉप वॉच आपने इसके इंजन पे ही यहाँ लगा दी कि भाई हाँ टाइम देख लेते हैं। तो बच्चों पार कब माना जाएगा ये, जब इसका पिछला वाला डिब्बा यहाँ आ जाए, तो जब तक ट्रेन का ये वाला हिस्सा यहाँ ना पहुंच जाए तब तक बच्चों हम ये नहीं कह सकते कि ट्रेन इसको पार कर गई। तो पार करने के लिए इस ट्रेन का अगले डिब्बे को छोड़ो आप, पिछले डिब्बे को कितना चलना पड़ा, तो इतना ही चलना पड़ेगा कि नहीं बच्चों बताओ? पिछले डिब्बे को, आप क्यों अगले को क्यों नहीं? जितना पिछला चलेगा उतना ही अगला चलेगा, तो ट्रेन तो सब साथ ही जुड़ा हुआ है, तो वो तो सोचो ही मत कि जी अगले को कुछ अलग चलना पड़ेगा पिछले डिब्बे को अलग। पिछले से हम समझ सकते हैं कि भाई ये यहाँ था और पार करने के लिए इसको यहाँ आना पड़ेगा, तो इसका मतलब है कि रेलगाड़ी अपनी लंबाई को ही पार करती है किसी भी खंबे को पार करने में। आपके खंबा भी तो है कुछ थोड़ा सा, तो खंबा रेलगाड़ी के सामने कुछ भी नहीं होता, अर्थात उसको जीरो मान लिया जाता है कि खंबे की कोई चौड़ाई नहीं होती। और बच्चों हम कह देते हैं कि रेलगाड़ी जब खंबे को पार कर रही है तो अपनी लंबाई को पार करती है। किसको? अपनी लंबाई को। तो अपनी लंबाई ही इसकी दूरी मानी जाती है कि रेलगाड़ी खंबे को पार करने में कितनी दूर चलेगी, तो मैं कहूंगा अपनी लंबाई के बराबर दूरी चलेगी। ठीक है, अगर मैं इस आदमी को पार करवाऊं इसी रेल से, तो बच्चों क्या आदमी की चौड़ाई रेल के सामने कुछ होती है क्या, ये बताओ। आप कहोगे नहीं, वो भी जीरो ही होती है, जीरो के बराबर। भाई आदमी जीरो, रेल बहुत लंबी चौड़ी होती है। ठीक है, तो आप कहोगे आदमी भी तो होता जी, इतना होता आदमी, तो रेल कितनी होती है आप खुद सोच के देखो। ठीक है, तो इसके सामने कुछ भी नहीं, मतलब ये कुछ भी नहीं है इसके सामने। तो इसका मतलब है कि खड़ा व्यक्ति को भी अगर रेलगाड़ी पार कर रही है तो उसकी अपनी लंबाई ही दूरी मानी जाएगी, अपनी लंबाई ही दूरी मानी जाएगी बच्चों। यानी आदमी को अगर पार करना है तो रेल को अपनी लंबाई ही चलनी पड़ेगी। ठीक है, और बच्चों अगर मान लीजिए कोई प्लेटफार्म पार करना है इस रेलगाड़ी को, तो आप जरा प्रैक्टिकली सोचिए, आप जरा प्रैक्टिकली सोचिए बच्चों कि हम प्लेटफार्म का टाइम कब देखेंगे कि प्लेटफार्म कितनी देर में पार हुआ और एंड कब करेंगे अपनी स्टॉप वॉच को। तो आप खुद सोच के देखो, तो हम मान लीजिए हम यहाँ खड़े हो जाएंगे, भाई प्लेटफार्म पे गाड़ी कब पहुंची, तो इंजन पिछले हिस्से पे आते प्लेटफार्म के पे हम कहेंगे कि टाइम स्टार्ट। और पार कब मानी जाएगी, जब पिछला डिब्बा यहां आ जाएगा तभी मान लिया जाएगा पार? नहीं, पार तब माना जाएगा जब ये पिछला डिब्बा बिल्कुल प्लेटफॉर्म को यहां तक क्रॉस ना कर दे। तो आप खुद सोचो, तो पिछले डिब्बे को कितना चलना पड़ेगा, अपनी तो चलनी पड़ेगी प्लस प्लेटफार्म की भी चलनी पड़ेगी कि नहीं। तो जब भी रेलगाड़ी किसी प्लेटफार्म को पार करती है बच्चों, चलनी तो यहां भी पड़ रही थी, अपनी प्लस व्यक्ति की भी चलनी पड़ती, अपनी प्लस खंबे की भी चलनी पड़ती, पर खंबा और व्यक्ति जीरो है रेल के सामने, इसलिए कह दिया जाता है कि सिर्फ अपनी लंबाई ही चलनी पड़ेगी। लेकिन यहां पर अगर बच्चों दूरी की बात करूं तो रेल की अपनी लंबाई प्लस प्लेटफार्म की लंबाई। ये जो है दोनों की लंबाई इसलिए जुड़ती है, प्रैक्टिकली आपने सीखा कि जी हाँ ये दूरी ये मानी जाती है बच्चों, तो दूरी ये मानी जाएगी अपनी लंबाई प्लस प्लेटफार्म की लंबाई, अगर कोई इस तरीके से पार करवाना। तो ये बिल्कुल बेसिक चीजें हैं जो हमें फर्स्ट में ही चाहिए होंगी, ठीक है। तो एक कंडीशन तो इस टाइप के सवालों की होगी, दूसरी कंडीशन कैसी होगी वो मैं साथ के साथ ही आपको बताता चलूंगा। चलिए बच्चों, तो शुरुआत करते हैं आज के क्वेश्चंस की। तो पहला क्वेश्चन हमें दे रखा है और अब आप बहुत ही आराम से क्वेश्चंस को करोगे। तो इसमें बच्चों एक बात तो ये सुन लेना कि मीटर प्रति सेकंड लगभग हर जगह मिलेगा, जहां आपको हर बार चेंज करना पड़ेगा किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर प्रति सेकंड में, मीटर प्रति सेकंड को किलोमीटर प्रति घंटा में, ठीक है। तो वो तो चेंज करना ही पड़ेगा। और अब क्वेश्चंस देखोगे तो बच्चों फॉर्मूला आप सब लोग जानते हैं कि आप बिल्कुल जानते होंगे कि चाल का फॉर्मूला क्या है, दूरी का क्या है, समय का क्या है। तो चाल बराबर दूरी बटे समय, दूरी बराबर चाल गुणा समय, समय बराबर दूरी बटे चाल। तो ये सारे फॉर्मूले आप भली भांति जानते हैं, तो इसलिए कोई दिक्कत ही नहीं है। तो बच्चों हम पहले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो एक रेलगाड़ी की लंबाई 125 मीटर है। यदि यह रेलगाड़ी पटरी की एक तरफ लगे हुए पेड़ को पार करने में, तो पेड़ पार हो खंबा पार हो क्या ही फर्क पड़ता है बच्चों। तो देखिए रेलगाड़ी, और ये कहता है कि एक तरफ लग रहा है रोड के या इस रेल के, तो कोई बात नहीं बच्चों ये लग रहा, तो पेड़ भी खंबा ही आप मान सकते हो, पेड़ है, ठीक है। इस पेड़ को पार करने में 30 सेकंड बच्चों लगते हैं, तो ध्यान देना, तो ये क्या दिया उसने, समय दिया, ये हमें समय दिया। और बच्चों रेल की लंबाई, तो रेल की लंबाई जो है वो 125 मीटर है, तो इसका मतलब क्या होगा, तो रेलगाड़ी दूरी जो है कितना चलेगी इसको पार करने में, जो उसकी लंबाई है। यही तो बात करते हैं, लंबाई ही तो दूरी होती है। और बच्चों अब हमें क्या चाहिए, रेलगाड़ी की चाल चाहिए, और चाल का फॉर्मूला बच्चों क्या होता है बताइए। और आप लोग जानते हैं कि रेलगाड़ी की चाल चाहिए तो हमें दूरी बटे समय करना ही होता है, और दूरी हमारी आ रही है 125 और समय आ रहा है 30। लेकिन ये किस में आएगा, ये मीटर है और ये सेकंड है, तो मीटर पर सेकंड में आएगा बच्चों। और हमें लाना किस में है, हमारा ऑप्शन कह रहा है किलोमीटर प्रति घंटा। तो हमें एक ही चीज करनी होगी कि मीटर पर सेकंड छोटी चीज है, किलोमीटर पर आवर में बदलना है तो बड़े की गुणा ऊपर, अर्थात अट्ठारह बटे पांच। क्योंकि कंफ्यूजन यही होता है कि पांच बटे अट्ठारह करें या अट्ठारह बटे पांच करें, ये क्या होता है ये मैं सिखा चुका हूं कि पांच बटे अट्ठारह क्या है, अट्ठारह बटे पांच क्या है।
ठीक है बच्चों, तो इसको मैं कह दूंगा कि जब भी मीटर पर सेकंड को किलोमीटर पर आवर में बदलना होगा तो उसको हम किलोमीटर अठारह बटे पाँच की गुणा करेंगे उसमें। तो जैसा यहाँ किया है बच्चों, पाँच से पच्चीस बार, छः से पाँच बार, छः से तीन बार, और बच्चों पाँच से पाँच बार, और मैं कह दूंगा कि पंद्रह किलोमीटर पर आवर। बहुत ही आसान सा बच्चों क्वेश्चन था आपके सामने, उम्मीद है आप सब लोगों ने कर लिया होगा। चलिए अब अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। देखिए ये क्वेश्चन भी आप बहुत ही सिंपल वे में कर लेंगे बच्चों, कोई बताने की जरूरत नहीं है, तो मैं बता देता हूं फिर भी कि कोई ट्रेन है आठ सौ मीटर लंबी, सही है बच्चों आठ सौ मीटर, और ये जा रही है अठहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से। तो ये हमें चाल मिल गई। क्या ये दूरी है? अभी नहीं पता दूरी है कि नहीं है। दूरी की कब पता चलेगी? पार किसे कर रही है, खंबे को पार कर रही है तो ये दूरी है, किसी और चीज को पार कर रही है तो दूरी कुछ और भी हो सकती है। अब देखिए बच्चों, यदि यह एक सुरंग को, तो सुरंग तो भाई लंबी चौड़ी होती है, वो ऐसा तो है नहीं कुछ भी नहीं होती, सुरंग तो बड़ी भी हो सकती है। तो बच्चों ये सुरंग है, ये है सुरंग, ठीक है। अब ये रेलगाड़ी अगर सुरंग को पार करेगी तो दूरी क्या होगी? अपनी लंबाई प्लस सुरंग की लंबाई, अपनी नहीं होगी, अपनी प्लस सुरंग की। तो बच्चों इसमें टाइम कितना लग रहा है? एक मिनट का मात्र। कितना? एक मिनट का। तो ये हमारा समय हो गया, ये हमारी चाल हो गई। तो बच्चों अब आप सोचोगे कि जी दूरी भी तो पता है, दूरी नहीं है ये, बता रहा हूं ना, दूरी ये होगी यहां से लेकर यहां तक की, ये टोटल दूरी होगी इस बार। तो हमें दूरी निकालनी होगी कि यहां से यहां तक कितनी दूरी है। तो बच्चों दूरी का फॉर्मूले के लिए हमें दो चीज चाहिए, चाल और समय। तो हमें चाल भी पता है और समय भी पता है, पार करने की चाल भी पता है, पार करने का समय भी पता है। तो दूरी बराबर चाल गुणा समय। लेकिन ध्यान रहे बच्चों कि समय को एक मिनट, अब मिनट में तो हमने नहीं रखा, या तो हम समय को सेकंड में रखते हैं या घंटे में रखते हैं। तो बच्चों हम इसको साठ सेकंड रख लेंगे, लेकिन उसके लिए जरूरी है कि आप ऊपर भी मीटर प्रति सेकंड में इसको चाल को बदलें। तो बच्चों इसलिए जरूरी होगा कि पांच बटे अट्ठारह की गुणा, अठहत्तर किलोमीटर पर आवर है, इस बार मीटर पर सेकंड में बदलना है तो बच्चों पांच बटे अट्ठारह करना होगा। और गुणा समय, अब साठ की गुणा कर दूंगा तो बच्चों ये दूरी मीटर में आएगी, क्योंकि लंबाई जब भी हम किसी चीज की निकाल रहे हैं तो किलोमीटर में मत निकालो, लंबाई मीटर में ही होगी।
किसी चीज को नापोगे तो ये थोड़ी क्या होगा इतने किलोमीटर लंबी है कोई चीज है जैसे, तो मीटर में नापी जाती है, ठीक है। इसलिए हमने मीटर पर सेकंड में चेंज किया था बच्चों। अब जैसे मैं काटूं इसको छह से तीन बार, छह से दस बार, और बच्चों तीन से अगर मैं इसको काटूं तो छब्बीस बार, छब्बीस पंजे एक सौ तीस, और एक सौ तीस की दस में गुणा करूंगा तो बच्चों क्या आ जाएगा, तेरह सौ मीटर। अब ये तेरह सौ मीटर क्या है, तो आप सबको पता होना चाहिए कि दूरी क्या थी, दूरी रेल की लंबाई प्लस सुरंग की लंबाई, यही तो थी दूरी। बच्चों दूरी क्या थी, यही तो बता रहा था मैं कि रेल प्लस सुरंग की लंबाई ही दूरी थी। तो दोनों मिला के तेरह सौ के हैं, तो उनमें आठ सौ की तो रेल ही है, तो फिर सुरंग कितने की होगी, पांच सौ की। बस, तो बस यही बता दीजिए बच्चों, तो सुरंग कितने की होगी, तो तेरह सौ में से मैं रेल की लंबाई घटा लेता हूं बच्चों, तेरह सौ माइनस ओ सॉरी आठ सौ, रेल की लंबाई घटा लेता हूं, तो मुझे पता चल जाएगा कि सुरंग हमारी पांच सौ मीटर की ही है। सुरंग हमारी पांच सौ मीटर की ही है। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है बच्चों, अब इन सवालों को तो आपको करना ही होगा, ठीक है। अब ऐसा सवाल तो आपके लिए लड्डू होना चाहिए पेपर में, तो रेलगाड़ी के सारे सवाल ही लड्डू होते हैं बच्चों, उनको देख के ही ऐसे लग जाता है कि ये तो हमसे होना ही है, ठीक है। तीसरे क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, बस थोड़ा सा सोचना आ जाए आपको इनमें कि भाई उसको पार करेगी तो कितनी चाल है, उसको करेगी तो कितनी चाल है, ये बस सोचने का तरीका आपको आ जाए, फिर कोई दिक्कत नहीं है किसी भी तरीके की। अब बच्चों नेक्स्ट की बात करते हैं, चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं, तो क्या करेंगे तीसरे क्वेश्चन पे। संगीता, संगीता ये क्या कर दिया संगीता, ये कुछ ठीक है। तीसरा क्वेश्चन क्या है, तीन सौ मीटर की लंबाई की एक रेलगाड़ी पच्चीस मीटर प्रति सेकंड की चाल से दौड़ रही है। यह रेलगाड़ी दो सौ मीटर लंबे पुल को पार करने में कितना समय लेगी? तो बहुत ही आराम से बच्चों हम इस सवाल को कर देंगे। ये रेलगाड़ी है और ये किसी किसको पुल को पार कर रही है, तो पुल ये रहा बच्चों, अब बहुत ही आराम से ये सबको सवाल कर देना चाहिए मेरे अकॉर्डिंग तो। और रेलगाड़ी की चाल भी आपको पता है, रेलगाड़ी की लंबाई ये दे रखी है, तो बच्चों ये रही रेलगाड़ी की लंबाई 300 मीटर, और सॉरी किसकी है ये रेल, हाँ, और यह रेलगाड़ी 200 मीटर लंबे पुल को, तो पुल की भी इस बार लंबाई दे दी, सबसे अच्छी बात तो ये है, ठीक है। और हमें चाल भी दे रखी है और दूरी भी हमें पता है इस बार 500 मीटर की है। दूरी क्या होगी बच्चों, रेलगाड़ी जब इसे पार करेगी तो इतना चलना पड़ेगा, तो दूरी क्या हो गई 500 मीटर। और रेलगाड़ी की चाल क्या है 25 मीटर प्रति सेकंड। चाल भी पता है, कंप्लीट दूरी भी पता है। तो बच्चों अब क्या निकलेगा, समय निकलेगा। क्या समय ही पूछ रहा है, सवाल खत्म हो गया। तो बच्चों समय बराबर क्या होता है, दूरी बटे चाल। अब दूरी क्या है, दूरी है बच्चों 300 प्लस 200 और बटे चाल क्या है 25 मीटर पर सेकंड। तो बच्चों देखो ये चीज मीटर में है और ये चीज क्या है, मीटर प्रति सेकंड में है। तो जैसे आप इनको काटते हो ना, ऐसे ये भी कटते हैं मात्रक भी, ठीक है। और ये तीसरे बटे का सेकंड कहाँ चला जाएगा, ऊपर। तो समय किसमें आएगा, सेकंड में, ठीक है। अगर ये किलोमीटर प्रति घंटा होता, ज्यादातर मिलेगा किलोमीटर पर आवर में ही, तो फिर आप उसको मीटर पर सेकंड में पहले चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। क्योंकि कोई रेलगाड़ी किसी पुल को कोई घंटों में पार थोड़ी करेगी, वो तो लाना ही पड़ेगा सेकंड में, ठीक। चलिए तो अगर देखें 500 बटे 25, तो हम देखते हैं, देख लेंगे बच्चों कि ये 20 ही सेकंड लग रहे हैं, 20 ही सेकंड लग रहे हैं, ये रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। एक और सवाल बच्चों जो सभी बच्चों को कर देना चाहिए, सभी को। चौथा सवाल क्या बोल रहा है बच्चों कि एक रेलगाड़ी एक खंबे को पार करने में 9 सेकंड का समय लेती है। तो रेलगाड़ी खंबे को पार कर रही है, रेलगाड़ी इस खंबे को पार कर रही है, 9 सेकंड बच्चों लग रहे हैं। समय हमें मिल गया, पार करने का ही तो समय चाहिए, वो हमें मिल गया। और रेलगाड़ी की चाल भी हमें मिल गई बच्चों, ये तो समय मिल गया और ये चाल मिल गई। कितने की चाल से पार कर रही है, 48 किलोमीटर पर आवर की चाल से। अब बच्चों क्या चाहिए, अब आपको चाहिए कि रेलगाड़ी, यदि ये रेलगाड़ी, तो रेलगाड़ी की लंबाई, तो रेलगाड़ी की लंबाई, तो खंबे को पार करने में रेलगाड़ी कितनी लंबाई, जितनी, कितनी दूरी चलेगी, जितनी उसकी लंबाई है। तो बच्चों जो यहाँ पर दूरी आएगी वो रेलगाड़ी की लंबाई होगी। तो दूरी बराबर क्या होता है, चाल गुणा समय। दूरी कहो या रेलगाड़ी की लंबाई कहो, बात एक ही है यहाँ पर। अगर ये खंबे को, वो सुरंग को पार कर रही होती तो किसी एक की लंबाई उसे देनी पड़ती, या तो सुरंग की या रेल की। तो हम बहुत आराम से बच्चों चीजें निकाल पाते हैं। तो दूरी बराबर चाल गुणा समय। बच्चों चाल को तो चेंज करना पड़ेगा क्योंकि ये सेकंड है और ये किलोमीटर प्रति घंटा है, तो पांच बटे अट्ठारह। तो बच्चों ये किसमें आ जाएगा, मीटर बटे सेकंड में आ जाएगा ना। और फिर इसके साथ हमें गुणा कितने की करनी है, नौ किसकी, सेकंड की। तो देखो सेकंड से सेकंड ऐसे कटते हैं मात्रक, और फिर किसमें बचेगा उत्तर, मीटर में। तो आप मात्रकों को भी ऐसे देख सकते हो काट पीट के किसमें उत्तर आ रहा है। तो नौ दूनी अट्ठारह, दो से चौबीस बार, और चौबीस पंजे एक सौ बीस क्या मीटर, मीटर बच्चों। तो अगर आपको कंफ्यूजन हो तो आप मात्रकों को भी ऐसे रख ले करो, इन यूनिट्स को भी, तो आपको पता चल जाएगा किसमें आना है आंसर हमारा। तो 120 मीटर इस सवाल का बच्चों आंसर होगा, जो बहुत ही आसान सा सवाल था। और देखिए बच्चों, और प्रैक्टिस के लिए लिखे हैं मैंने, ताकि सब लोग पहली टाइप से तो एकदम अवगत हो जाएं। टोटल तीन ही टाइप है पूरे चैप्टर में। अभी मैं पहली करवा रहा हूं आपको, अभी मैं पहली करवा रहा हूं बस। 270 मीटर, ये मीटर है भाई, मीटर कर दो इसको, मीटर लंबी रेलगाड़ी 36 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चल रही है। यह रेलगाड़ी 180 मीटर लंबे पुल को कितने समय में पार कर लेगी बच्चों? यहाँ ना दो घंटे, मतलब वही सेम चीज है बिल्कुल भाई। ये रेल है, आगे क्या पार करना है इसको, पुल पार करना है, पुल पार करना है। रेल कितनी लंबी है, 270 मीटर लंबी रेल है, और 180 मीटर लंबा पुल है, ये रहा भाई। ठीक है, तो दूरी आपको पता चल गई और चाल भी आपको पता है 36 की है। तो समय करने में बच्चों देर नहीं लगेगी, समय बराबर दोनों को जोड़ दूंगा और ये आ जाएगा हमारा साढ़े तीन सौ, नहीं साढ़े साढ़े चार सौ, साढ़े चार सौ आ जाएगा। साढ़े चार सौ बटे चाल छत्तीस, लेकिन ये क्या है, मीटर है, तो यहां भी मीटर से मीटर काटने को ये मीटर पर सेकंड में करना पड़ेगा बच्चों। तो पांच बटे अठारह यानी मीटर पर सेकंड, मीटर से मीटर और सेकंड पहुंच जाएगा ऊपर, तो समय आएगा सेकंड में। देखो बच्चों ऐसे काट दिया मैंने, ऊपर साढ़े चार सौ था, नीचे दस बचा और ये आगे सेकंड, ये आपका आंसर पैंतालीस सेकंड। बिल्कुल भी कोई दिक्कत अब तक बताओ बच्चों, क्या सभी को समझ आ रहा है? अब तक बिल्कुल बेसिक बेसिक क्वेश्चन ले रहा हूं, बिल्कुल बेसिक बेसिक, ताकि आपकी प्रैक्टिस भरपूर हो जाए, भरपूर।
और आपको एक कॉन्फिडेंस आ जाए कि हम बहुत आराम से निकाल पा रहे हैं। तो चलिए अगले सवाल पर बच्चों, 50 मीटर लंबाई की एक रेलगाड़ी 100 मीटर लंबे प्लेटफार्म को 10 सेकंड में पार करती है। तो बच्चों लंबाई मिल गई, दूरी मिल गई हमें, दोनों को जोड़ दो। अब थोड़ा जल्दी पे आओ, ऐसे ही तो समय बचता है। दूरी हमें मिल गई 150 मीटर, ठीक है। बार बार चित्र थोड़ी बनाएंगे हम, फिगर खींचेंगे। हाँ चलो, समय बराबर 10 सेकंड, 10 सेकंड बच्चों समय लग गया। रेलगाड़ी की चाल अगर आपको चाहिए तो चाल बराबर होती है दूरी बटे समय। दूरी बच्चों 150 और समय 10, ये हम कहेंगे इतने मीटर प्रति सेकंड। और अगर किलोमीटर प्रति घंटा में बदलना हो तो बच्चों ये बोला ही है इसने कि उत्तर किलोमीटर प्रति घंटा में चाहिए, तो ये रहा आपका उत्तर 54 किलोमीटर प्रति घंटा, इस सवाल का आंसर। चलिए बच्चों, अब इतनी जल्दी कर देना चाहिए आपको, जब एक से ही सवाल चल रहे हैं सारे, तो कॉन्फिडेंस इतना तो डेवलप हो जाना चाहिए। चलिए अब थोड़ी हम दूसरी टाइप पर मूव कर चुके हैं। शायद 150 मीटर लंबे पुल को 15 सेकंड में, पुल पर खड़े व्यक्ति को 9 सेकंड में। जी बिल्कुल, हम दूसरी टाइप पर मूव कर चुके हैं। ये हमारे यहाँ से सेकंड टाइप शुरू हो जाती है कि जब हमारी ट्रेन जो है, जब हमारी ट्रेन दो अलग-अलग चीजों को पार कर रही हो, दो अलग-अलग चीजों को, अब तक चल रहा था एक ही टाइप के क्वेश्चन, अब यहाँ दो अलग-अलग चीजें पार हो रही हैं। तो बच्चों समझना, ये रही ट्रेन, अब ये किसी पुल को, मान लो 150 मीटर की ट्रेन है हमारी, ये रही, और ये किसी पुल को, समझने का ज्यादा है बच्चों क्वेश्चन, करने का तो कुछ होता ही नहीं है सवाल। पुल को, किसी पुल को, पुल की लंबाई हमें नहीं दी है उसने, कहता है कि इसको 15 सेकंड में पार कर जाती है बच्चों, पार, ठीक है। तो अब क्या बोल रहा है, तथा पुल पर खड़े व्यक्ति को, तो बच्चों पुल पर खड़ा व्यक्ति हो या कहीं भी खड़ा व्यक्ति हो, व्यक्ति को ही तो पार करना चाह रही है वो। यही ट्रेन 150 मीटर लंबी ट्रेन किसी खड़े व्यक्ति को, खड़ा चाहे पुल पे हो या कहीं भी हो, उससे कोई मतलब नहीं है, इस व्यक्ति को पार करने में बच्चों कितना समय लग रहा है, 9 सेकंड। भाई कम समय लगेगा व्यक्ति को पार करने में या ज्यादा लगेगा, खुद बताओ। अगर वही रेल है, वही चाल है, सब कुछ वही है, यहाँ तो उसको इतना चलना पड़ेगा और यहाँ सिर्फ उसको अपनी लंबाई चलनी पड़ेगी, तो सीधी सी बात है यहाँ कम लगता ही लगता। ठीक है बच्चों, और अब हमें रेलगाड़ी की लंबाई भी, रेलगाड़ी की लंबाई नहीं, रेलगाड़ी की चाल क्या पूछना चाहे, हाँ हाँ ये कोई बात नहीं, पुल की लंबाई, चलो ये पुल की लंबाई पूछे।
ऊपर, ओ सॉरी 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 सॉरी, मैंने रेल की ले ली, मैं ही गलत हूं, मैंने ये रेल की लंबाई मान ली भाई दोनों जगह। अरे करवाए करो भाई ऐसे सवालों को, तो गलती हो रही है लगातार। चलिए, तो अगर मैं कहूं कि ये पुल था डेढ़ सौ मीटर का, ना कि ट्रेन, सही है, और यहां पर ये ट्रेन, यही ट्रेन किसी व्यक्ति को पार कर रही है, आपको ट्रेन की लंबाई बतानी है बच्चों, ट्रेन की लंबाई, सही है। ट्रेन कितनी है भाई, ट्रेन कितनी बड़ी है मुझे नहीं पता, लेकिन दोनों जगह सेम ट्रेन है, ठीक है। तो यहां पर इस ट्रेन को कितना चलना पड़ेगा खुद बताओ बच्चों, इतना। और यहां पर इसको कितना चलना पड़ेगा, सिर्फ इतना। ये जो ऊपर पंद्रह सेकंड लग रहे हैं और नीचे नौ सेकंड लग रहे हैं, इसका कारण क्या है? यहां भी पंद्रह सेकंड क्यों नहीं लग रहे? आप बताओ कि यहां पंद्रह सेकंड क्यों नहीं लग रहे, वहां तो पंद्रह लग रहे थे, यहां क्यों नहीं लग रहे? आप कहोगे यहां छह सेकंड कम लग रहे हैं। क्यों कम लग रहे हैं? क्योंकि यहां रेल को कम दूरी तक चलना पड़ रहा है। कितना कम चलना पड़ रहा है ये बताओ, कितना कम है ऊपर से? भाई यहां तो चलना पड़ रहा है अपनी लंबाई प्लस पुल की लंबाई, पुल की लंबाई कितनी? डेढ़ सौ, अपनी प्लस डेढ़ सौ, और यहां कितना चलना पड़ रहा है? सिर्फ अपनी, तो अपनी तो दोनों जगह है। तो यहां कितना ज्यादा था रेल के लिए, कितना ज्यादा है यूं बताओ? डेढ़ सौ मीटर ज्यादा एक्स्ट्रा है कि नहीं है डेढ़ सौ मीटर? ये बताइए बस कि डेढ़ सौ मीटर ट्रेन एक्स्ट्रा चल रही है यहां पर, उस डेढ़ सौ मीटर की वजह से इस ट्रेन को कितना समय ज्यादा लग रहा है? तो आप कहोगे छह सेकंड। तो ट्रेन को जो छह सेकंड लग रहे हैं वो सिर्फ और सिर्फ डेढ़ सौ में ही तो लग रहे हैं। ये बताओ भाई छह सेकंड क्यों लगे फालतू? क्योंकि यहां डेढ़ सौ फालतू है। तो मतलब आपको क्या करना होगा कि दोनों का समय का डिफरेंस कितना है, छह सेकंड, और दोनों की दूरी में कितना डिफरेंस है, डेढ़ सौ। तो आप ये कह सकते हो कि छह सेकंड में दूरी का डिफरेंस के बराबर, यानी छह सेकंड में ट्रेन डेढ़ सौ मीटर जाती है। तो छह सेकंड में यहां से निकल के आया, छह सेकंड में ट्रेन, छह सेकंड में ट्रेन या रेल डेढ़ सौ मीटर जाती है, डेढ़ सौ मीटर जाती है। क्या ये बात सबको समझ में आ गई? अगर ये आ गई तो इन सवालों में कुछ भी नहीं है। अब ये सिर्फ मैंने फिगर से आपको समझाई है कि भाई ये लाइन निष्कर्ष निकाल दो बस, ये ये बात, और इसमें कुछ भी नहीं है। जितना समय का अंतर है छह सेकंड का, और जितना दोनों में दूरी का अंतर है डेढ़ सौ मीटर का, बस वो लिख दी है छह सेकंड में डेढ़ सौ मीटर। अगर कोई रेल की हमसे चाल पूछे तो चाल बराबर दूरी बटे समय, दूरी बटे समय, चाल तो आ गई। चाल पूछता तो ये रही चाल। और बच्चों उसने पूछा क्या है? उसने पूछा है कि ट्रेन की लंबाई क्या है।
तो मैं क्या करूंगा कि भाई ट्रेन की चाल क्या है, चाल तो आ जाएगी ऊपर से, चाल क्या है ट्रेन की, चाल बराबर दूरी बटे समय। तो बच्चों मैं कहूंगा 25 मीटर एक सेकंड में, 25 मीटर प्रति सेकंड रेल की चाल है। अरे चाल मिल गई तो अब लंबाई या तो यहां से भी निकाल सकते हो रेल की, 25 सेक 25 की चाल से 9 सेकंड में अपनी लंबाई चली, तो दूरी बराबर, दूरी बराबर चाल गुणा समय, तो 225 मीटर रेलगाड़ी की लंबाई। उत्तर। या इससे करना है आपको तो कैसे करूंगा, दूरी कहां तक आएगी इस बार, दूरी बराबर, दूरी बराबर चाल गुणा समय, तो ये आएगी 25 गुणा 15 375। अब 375 कहां से कहां तक है, यहां से लेके यहां तक, 375 में से 150 घटा देना तो क्या आ जाएगी रेल की लंबाई। कहीं से भी निकाल लो उत्तर में कोई फर्क नहीं पड़ेगा बच्चों, चाहे तो इस शर्त से ले लो चाहे इस शर्त से ले लो। तो बच्चों मैं इससे ही ले रहा हूं, ऊपर क्यों घटाना हटाने के चक्कर में पड़ूंगा। तो मुझे चाहिए रेल की लंबाई, और रेल की लंबाई यहां क्या होगी, दूरी होगी, दूरी ही तो रेल की लंबाई है यहां पर, तो लंबाई दूरी होगी। और ऊपर से निकालूंगा तो दूरी क्या होगी, दोनों की लंबाई। तो दूरी बराबर चाल गुणा समय, चाल मेरे को मीटर प्रति सेकंड में पता ही है, और समय कितना है मेरा 25 निम्मा। तो बच्चों 25 निम्मा 225 मीटर, कोई दिक्कत बच्चों किसी भी बच्चे को होनी ही नहीं चाहिए। तो ये सवाल क्या है बच्चों, देखो ये समझ लिया तो क्या है फिर, ये चाल आ गई, ये उत्तर आ गया, इतना सा सवाल है। अब ऐसे तीन चार सवाल आपको देने वाला हूं, सेम सेम एकदम। अब आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी इन सवालों पर, खूब ढंग से हो जाएगी बच्चों। ये लीजिए अगला सवाल, अगला सवाल बच्चों ये लीजिए, फटाफट कर दीजिए, फटाफट कर दीजिए बच्चों। देखिए बच्चे, हाँ भाई सौरभ सैनी जरूर आइए, हम आपको टी शर्ट बिल्कुल गिफ्ट करेंगे क्योंकि आपका जेल वार्डर में फाइनल हो गया है, मैंने बोला था उस बात को पूरी की जाएगी, ठीक है, जरूर आइए, वो मिलेगी आपको, अपनी बातों से नहीं हटता। चलिए अच्छी बात है, आप आइए, हमें भी खुशी होगी।
तो एक रेलगाड़ी 500 मीटर तथा 250 मीटर लंबे दो पुलों को क्रमशः 100 सेकंड तथा 60 सेकंड में पार कर लेती है, तो रेलगाड़ी की लंबाई बताओ। बिल्कुल सेम टू सेम क्वेश्चन है बच्चों। यहाँ पर रेलगाड़ी जो है 500 मीटर दोनों जगह पुल है इस बार। पिछली बार एक जगह खंबा था या आदमी था, लेकिन इस बार दोनों ही जगह पुल है, कोई दिक्कत नहीं है। पहला जो पुल है वो 500 मीटर का, थोड़ा बड़ा बना लो। लो भाई, पहला जो पुल है वो कुछ ज्यादा ही बड़ा है, 500 मीटर का पुल है, ये रहा। यही रेलगाड़ी, फिर यही रेलगाड़ी बच्चों। अब एक और पुल है जो 250 मीटर लंबा है, जो 250 मीटर लंबा है, ठीक है। यहां जो टाइम लग रहा है इस पुल को पार करने में इस ट्रेन को 100 सेकंड लग रहे हैं। यहां पर जो टाइम लग रहा है वो 60 सेकंड लग रहे हैं। तो बच्चों कितने सेकंड कम लगे? आप कहोगे 40 सेकंड। क्यों कम लगे? क्यों कम लगे? कारण क्या है इस बात का? रेल तो उतनी लंबी है दोनों जगह, क्योंकि वहां दूरी 500 मीटर है और यहां दूरी 250 मीटर, अपनी तो है ही दोनों जगह। तो बच्चों कितनी दूरी का कितना फर्क है बताइए, दूरी का कितना फर्क है टोटल में? सिर्फ 250 मीटर का, सिर्फ 250 मीटर, अपनी लंबाई तो दोनों जगह है बच्चों। तो 250 मीटर को ये ट्रेन 40 सेकंड में तय कर देती है। यानी बच्चों जितने सेकंड फालतू लगे, कितनी दूरी की वजह से वो फालतू लगे, उसको यहां लिख दिया जाता है कि 40 सेकंड में ट्रेन, 40 सेकंड में ट्रेन कितना जाती है? 500 माइनस 250 यानी 250 मीटर जाती है। क्या सभी बच्चों को ये बात समझ में आती है या नहीं आती है? बस इतनी सी बात बता दो, क्या ये लाइन समझ में आती है? ये लाइन क्या है, सवाल को देखते ही हमें पता चल जाएगी। तो रेलगाड़ी की चाल क्या होगी बच्चों? फिर चाल क्या हो जाती है? दूरी ये रही, समय ये रहा, तो 250 बटे चालीस, तो मैं कहूंगा कि भैया 25 बटे चार मीटर प्रति सेकंड, ये रही, ये इसकी चाल मिल गई बच्चों। अब हमें क्या चाहिए? लंबाई चाहिए। जब भी किसी की लंबाई चाहिए समझ लो दूरी निकालनी पड़ेगी, क्योंकि लंबाई दूरी में ही छुपी होती है। तो बच्चों अगर मैं इस, इस क्वेश्चन से करूं तो मैं क्या करूंगा, मुझे दूरी चाहिए, तो इसमें दूरी क्या आएगी? यहां तक। इस बार खंबा तो है नहीं कि हम इससे कर लेंगे, यहां भी घटानी पड़ेगी, वहां भी घटानी पड़ेगी, कोई से से भी कर लो। तो बच्चों जब मैं इससे कर रहा हूं, इस शर्त से, तो दूरी बराबर, दूरी में क्या आएगा? रेल प्लस, रेल प्लस 500 का पुल, ये आएगी दूरी।
जो दूरी आएगी वो क्या आएगी? यहां से लेकर यहां तक की दूरी आएगी। तो दूरी बराबर चाल कितनी है, ये रही, समय कितना है 100 सेकंड। तो बस बच्चों दूरी बराबर चाल कितनी है पच्चीस बटे चार, और समय कितना लगा पच्चीस बटे चार की चाल से 100 सेकंड। तो मैंने काटा बच्चों तो ये आया 625 मीटर। ये दूरी आई यहां से यहां तक की। प्रैक्टिकली देखो 625 इतनी है, और 625 में से अगर 500 घटा दूंगा तो रेल रेल की लंबाई आ जाएगी। तो रेल कितने की हो गई बच्चों, रेल कितनी हो गई, तो 625 माइनस 500 बराबर 125 मीटर। ये हमारी अभिष्ट दूरी, फाइनल दूरी। तो बच्चों ये रही फाइनल लंबाई। तो 125 मीटर कितने आराम से बच्चों उत्तर आ रहा है। अब अगले सवाल की बात करें, अगले सवाल की बात करें बच्चों, अगले सवाल की बात करें, ये रहा नौवां सवाल। एक रेलगाड़ी 800 मीटर तथा 400 मीटर लंबे दो पुलों को 100 से, बिल्कुल सेम क्वेश्चन है बच्चों, इस बार तो चाल ही पूछी है। क्या ये वही सवाल है? ये तो वही सवाल है बिल्कुल। यहां बस रेलगाड़ी यहां 800 का पुल है, यहां 400 का, तो 400 का डिफरेंस करो, 400 मीटर का ही तो डिफरेंस है भाई अपनी लंबाई से, लंबाई तो दोनों जगह पार होगी। और कितना सेकंड में कितना डिफरेंस आ रहा है, 40। तो रेलगाड़ी 40 सेकंड में, 40 सेकंड में 400 मीटर। अब बिना फिगर के करना है हमें ये, 40 सेकंड में 400 मीटर। और अब चाल क्या होती है बच्चों, चाल क्या होती है, दूरी बटे समय। दूरी क्या है 400, समय क्या है 40, उत्तर 10 मीटर प्रति सेकंड। लेकिन मीटर प्रति सेकंड में नहीं है आंसर, तो क्या करूं फिर, फिर क्या करूं बच्चों, किलोमीटर प्रति घंटा में बदलने के लिए अट्ठारह बटे पांच करो जी, ये बदल गया किलोमीटर पर आवर में। तो हम कह सकते हैं कि 36 किलोमीटर पर आवर। तो अब इतनी जल्दी कर लिया करोगे इन सवालों में, कुछ है ही नहीं। चलिए अब अगले सवाल की बात करते हैं, अगले सवाल पे आ जाओ। ये लीजिए, देखिए बच्चे दसवां क्वेश्चन हमारा क्या बोल रहा है, दसवां सवाल हमारा क्या बोल रहा है, डेढ़ सौ मीटर लंबी एक रेलगाड़ी 500 मीटर लंबे पुल को 30 सेकंड में पार कर लेती है। यह रेलगाड़ी 370 मीटर लंबे प्लेटफार्म को पार करने में कितना समय लेगी? बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। ऊपर से बच्चों क्या ला सकते हो खुद बताओ, इतने से क्या ला सकते हो आप बताओ।
रेलगाड़ी की और उसकी पुल की दोनों की लंबाई आ गई है, तो दूरी ये रही, दूरी ये रही बच्चों। अब मुझे जमा नहीं करेगा, साढ़े छह सौ, साढ़े छह सौ, बार बार चित्र बनाने की जरूरत नहीं है, सीख लिया हमने बेसिक। साढ़े छह सौ, कितना समय? तीस सेकंड। ये दूरी, ये समय, क्या रह गया? चाल। यहां रेलगाड़ी की चाल निकलेगी कि नहीं? तो इतने से क्या आ जाएगा बच्चों? चाल आ जाएगी। चाल बराबर दूरी बटे समय। दूरी कितनी है? 500 प्लस डेढ़ सौ। और बच्चों समय कितना है? समय कितना है? 30 का है। और अगर मैं कह दूं तो साढ़े छह सौ बटे तीस क्या मीटर प्रति सेकंड, मीटर प्रति सेकंड, यानी ये ट्रेन तीन सेकंड में पैंसठ मीटर जाती है, ये यहां से पता चल रहा है। ठीक है। और बच्चों चाहिए क्या कि यही रेलगाड़ी, यही रेलगाड़ी कितनी रेलगाड़ी? डेढ़ सौ मीटर वाली, डेढ़ सौ मीटर वाली रेलगाड़ी, यही का मतलब वही है उतनी लंबाई वाली, 370 मीटर लंबे प्लेटफार्म को, 370 मीटर लंबा प्लेटफार्म है ये रहा। दूसरी शर्त पे आ गया हूं, चाल मुझे पता है ये रही, दूरी मुझे पता चल गई, पता चल गई या नहीं? ये दूरी दूसरी शर्त की, दूरी ये रही, चाल ये रही, तो समय आएगा कि नहीं आएगा? समय बराबर, समय बराबर बच्चों दूरी बटे चाल, तो दूरी डेढ़ सौ प्लस तीन सौ सत्तर और चाल कितने की है? पैंसठ बटे तीन की। तो बच्चों इतना सेकंड आपका उत्तर आ रहा होगा। और अगर मैं इसको जोड़ जाड़ दूं तो कितना आ रहा है ये? 520 ऊपर, 520 गुणा तीन बटे पैंसठ और तेरह पंजे तेरह चौका चालीस बार, पांच से ये आठ बार, या डायरेक्ट भी काट सकते थे पैंसठ से आठ बार, ठीक है। और आठ तिया चौबीस सेकंड, कितने आराम से बच्चों उत्तर आ जाएगा, ये रहा। तो मतलब पहली शर्त बताती है कि चाल यहां से ले लो, दूसरी शर्त बता रही है जैसा ये पुराना क्वेश्चन है, फिर तो चाल के लिए बस ये करना है एक काम एक्स्ट्रा, बाकी तो ये पुराना ही सवाल था जो शुरू से ही करते आ रहे हैं। ठीक है, अब अगले सवाल पे चलते हैं बच्चों, अगले सवाल पे चलते हैं। अगला क्या सवाल है जरा देखिए, यहाँ रेशो में आ गया है कुछ, तो कोई फिक्र वाली बात नहीं है बच्चों। ग्यारहवें सवाल पर चलते हैं। यहाँ देखिए दो रेलगाड़ियों की लंबाइयों का अनुपात आपको दे रखा है, जी हाँ दे रखा है बच्चों। गतियों का अनुपात आगे दे रखा है कि चालों का अनुपात ये है, लंबाइयों का अनुपात ये है।
चाल का अनुपात यानी चाल भी आपको दे रखी है, रेलगाड़ी की लंबाई भी आपको दे रखी है। तो लंबाई का मतलब है कि रेलगाड़ी की दूरी दे दी है, दूरी दे दी, और बच्चों ये दे दी उनकी चाल। और क्या पार करना, खंबा, और जब खंबे को पार करते हैं तो दूरी उसकी लंबाई होती है। तो बताइए बच्चे, तो अब हमें समय का निकालना है। तो पहली रेलगाड़ी को देखो, जो रेलगाड़ी चार की है इसको समय कितना लग रहा है इस खंबे को पार करने में, दो सेकंड, ऐसे मान लो। और दूसरी जो रेलगाड़ी है वो नौ की है और इसको ये खंबा पार करने में कितने सेकंड लग रहे हैं, तीन सेकंड। यही तो मतलब है बच्चों, ऐसे कह दो। अब तीन सेकंड क्या, ये गतियों का, सॉरी, तो आप इसको खंबे को दो मीटर प्रति सेकंड की गति से, ये तीन मीटर प्रति सेकंड की गति से, नौ वाली जो है चल रही है। अब बच्चों ये चाल है और ये लंबाई है, मतलब दूरी है, दूरी है क्योंकि खंबा पार कर रही है तो दूरी भी यही है। तो बच्चों अगर हमें समय निकालना है तो समय बराबर दूरी बटे चाल, दूरी बटे चाल, समय ही तो चाहिए। तो समय पहला, समय पहला और समय दूसरे का, इन दोनों का अनुपात चाहिए। तो पहला समय बराबर दूरी कितनी है, जितनी उसकी लंबाई है, चाल कितनी है, दो की है, कह रहा है वो, और दूसरे में दूरी कितनी है, नौ की है, और चाल कितने की है, तीन की है। यही तो दिया है बच्चों। कितना उत्तर आ जाएगा, आप खुद कह दोगे कि दो अनुपात तीन। इसमें कोई शक किसी भी तरह का नहीं होना चाहिए, किसी भी तरह का कुछ है ही नहीं सवाल में। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। ये लीजिए, कोशिश करिए बच्चों, कोशिश करिए, बहुत ही आराम से एक सवाल कर पाएंगे आप। मतलब अब मिसलेनियस क्वेश्चन करा रहा हूं, थोड़ा दिमाग लगाओ सवाल खत्म, दिमाग लगाओ सवाल खत्म, इस टाइप के सवाल हैं। बारहवां सवाल, बफ आ रहा है भाई, दो बच्चे कह रहे हैं बफ चल रहा है क्लास में। ये ठीक चल रही है बच्चों, यहाँ से तो कोई दिक्कत नहीं है। प्रमोद कुमार तीसरा भी कह रहा है भाई आ रहा है, बीच बीच में देखो बच्चे ज़्यादा कह रहे हैं, चेक करो नेट सही चल रहा है।
चलिए ऐप में बता रहे हैं बच्चे, यूट्यूब पे तो नहीं, यूट्यूब पे नहीं है, ऐप में कुछ प्रॉब्लम तो नहीं हुई? चलिए चलो भाई, किया किसी ने? चालीस, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, सही है भाई। एक रेलगाड़ी की निश्चित दूरी को साढ़े चार घंटे में तय कर सकती है। एक रेलगाड़ी कोई निश्चित दूरी साढ़े चार घंटे में तय कर सकती है। यदि रेलगाड़ी की चाल पाँच किलोमीटर प्रति घंटा बढ़ा दी जाए तो उसे यही दूरी तय करने में आधा घंटा कम समय लगेगा, आधा घंटा कम लगेगा बच्चों, ठीक है। तदनुसार रेलगाड़ी की धीमी चाल ज्ञात कीजिए। धीमी चाल का मतलब है पहली वाली चाल ज्ञात कीजिए। तो बच्चों अगर आप इसको ऑप्शन से ले लो तो आपका क्या बिगड़ जाएगा, न्यू बताओ। ऑप्शन से ले लो तो इसमें कितना आसानी हो जाएगा। देखिए अगर मैं बच्चों साठ लूं, पहला ऑप्शन रेलगाड़ी की धीमी चाल साठ है, ध्यान देना बच्चों, अगर मैं रेल को साठ की से चलाऊं, समझा रहा हूं बस, साठ की से, और साठ की से चला के और मैं ये कहूं कि कोई निश्चित दूरी इसको जाने में साढ़े चार घंटे लगे, साढ़े चार घंटे, तो मैं दूरी निकाल पाऊंगा यहां से या नहीं? भाई रेलगाड़ी साठ की चाल से साढ़े चार घंटे तक चली तो कितनी दूर चली, तो ये बता कर पाऊंगा। तो दूरी कितनी होगी बच्चों, साठ गुणा साढ़े चार, भाई दूरी बराबर चाल गुणा समय। तो अब मैं देखूंगा तो ये दो सौ सत्तर आ जाएगा, गुणा करूंगा, दो सौ सत्तर किलोमीटर दूरी रही, ठीक है। अब कह रहा है कि तो यही दूरी तय करने में अगर वो पांच की स्पीड बढ़ा दे, तो इसी दूरी को तय करने में पांच की स्पीड बढ़ा दे, मतलब साठ की जगह पैंसठ कर दे, तो पैंसठ कर दे, तो बच्चों जो पहले साढ़े चार घंटा है पांच की चाल बढ़ा के, यानी इसी दूरी को पांच की चाल बढ़ा के तय कराऊं तो पैंतालीस की से तय कराऊंगा कि नहीं? भाई चालीस की मान रहा था, पैंतालीस से, तो मेरे को पहले से आधा घंटा कम लगना चाहिए, यानी पहले साढ़े चार लग रहे थे तो अब चार लगने चाहिए। तो बच्चों समय ही तो निकाल रहा हूं, दूरी ये रही, चाल ये रही, तो क्या चार घंटे आ रहे हैं पूरे पूरे कट के? बिल्कुल, पैंतालीस चौका एक सौ अस्सी होते हैं, तो बच्चों चालीस से एकदम सही बैठ रहा है, सटीक बैठ रहा है। तो इस तरीके से ऑप्शन मेथड से आप इस सवाल को बहुत ही सिंपल तरीके से निपटा सकते हो।
और जिसको ऑप्शन से नहीं करना वो एक्स से या कुछ से भी किया जा सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। लो भाई मैं एक्स चाल मान लेता हूं क्योंकि मुझे चाल ही तो नहीं पता। तो बच्चों अगर मैं एक्स चाल मानूंगा, क्योंकि मुझे चाल ही तो बतानी है, पहली चाल में एक्स किलोमीटर प्रति घंटा, जो एक्स से करना चाहते हैं एक्स किलोमीटर प्रति घंटा, तो यहां पर दूरी क्या आ जाएगी? दूरी होगी चाल गुणा समय, एक्स गुणा साढ़े चार, ये दूरी हो जाएगी। अब बच्चों क्या बोलता है कि जब इस दूरी को वो पांच किलोमीटर प्रति घंटा बढ़ा दे तो बच्चों तो इसी दूरी को तय करने में, यानी ये दूरी तो ये रही, इसी दूरी को तय करने में अगर वो चाल पांच किलोमीटर प्रति घंटा बढ़ा दे, एक्स प्लस पांच की चाल से चले, दूरी बटे चाल, तो क्या आएगा? समय आएगा। तो समय कितना लगता है? पहले साढ़े चार लग रहे थे, अब आधा घंटा कम लग रहा है, तो चार आ जाना चाहिए। तो यहां से बच्चों आप x कैलकुलेट कर लो, आपका उत्तर आ जाएगा। यहां से x कैलकुलेट कर लो, आपका उत्तर आ जाएगा बच्चों। तो मैं कहूंगा साढ़े चार एक्स तो ऊपर है और बच्चों चार एक्स प्लस बीस, तो ये दूसरा तरीका है इसका। तो हम कहेंगे आधा x बराबर बीस और बच्चों x बराबर बीस बटे आधा यानी पॉइंट फाइव, और मैं कह दूंगा चालीस किलोमीटर पर आवर। ये आपका x का तरीका है। अगर चाल को x मानो तो ये रहा उत्तर। तो आप ऐसे भी इस सवाल को कर सकते हो बहुत ही सिंपल तरीके से। चलिए बच्चों और आगे बढ़ सकते हैं क्या? जी हाँ, आगे बढ़ सकते हैं अगले सवाल की तरफ। तेरहवां क्वेश्चन, तेरहवां क्वेश्चन क्या है? सर मैंने वीडियो बैक, बैक कर भी देखी, बीच में से कट रही है बफ की वजह से। क्या है भाई, ये रिकॉर्डिंग तो कर रहे हो ना, सही डाल देना अगर बफ हो रहा है बच्चों को तो दिक्कत। ठीक है चलिए कर देंगे बच्चों, अगर ऐसी बात है तो इसको दोबारा से अपलोड कर देंगे क्योंकि हम लगातार रिकॉर्ड भी कर रहे हैं इस वीडियो को। ठीक है, तो तेरहवां क्वेश्चन क्या है बच्चों, तेरहवां क्वेश्चन क्या है जरा देखिएगा। भाई सबके फोन में बफ नहीं हो रहा है, कुछ ऐप पर एक आध के में बच्चों में दिक्कत आ रही है, तो आप यूट्यूब पे आ जाओ क्योंकि ये क्लास तो यूट्यूब पर भी है, ये क्लास तो आपको यूट्यूब पर भी मिल रही है साथ में। ठीक है, अगर वहाँ ज़्यादा दिक्कत हो रही है तो।
तो दूसरा क्वेश्चन बच्चों हमारा कहता है कि दो रेलगाड़ियां जिनकी लंबाइयां 160 मीटर तथा 140 मीटर हैं। अब बच्चों जहां पर मैं यही कहना चाह रहा हूं कि अब जो तीसरी टाइप में कह रहा था कि हमारे तीन ही टाइप के सवाल बनते हैं, तो उन सवालों पर मैं आ गया हूं। तीसरी टाइप क्या होगी, अब तक जितने भी हमने सवाल किए तो जो भी पार कराया वो स्थायी चीज पार कराई, चाहे वो प्लेटफार्म पार कराया, चाहे वो खंबा पार कराया, चाहे वो पुल पार हो, चाहे वो खड़ा व्यक्ति हो। अब क्या होगा बच्चों, अब जो रेलगाड़ी तो चली रही है और जिसको पार कर रही है वो भी चल रहा है, वो भी चल रहा है। हो सकता है आपस में ही दो ट्रेन क्रॉस कर रही हो, हो सकता है किसी चलते हुए व्यक्ति को पार करे, हो सकता है किसी भागती हुई चीज को पार करे, हो सकता है किसी बाइक पर जा रहे व्यक्ति को पार करे। तो बहुत सारी कंडीशंस हो सकती हैं। तो ये है हमारी थर्ड टाइप के क्वेश्चंस, ठीक है। और यही लास्ट टाइप होगी और इसी पे ही हम कल आधी क्लास कल भी इसी पे चलेगी और नया चैप्टर भी कल ही स्टार्ट करेंगे, बोट एंड स्ट्रीम। तो बच्चों अब देखेंगे थर्ड टाइप के सवालों को। तो इसमें आप बस एक बात जान लो, पहले बेसिक थोड़ा सा बताना चाहूंगा कि यहां पर बच्चों अगर दो ट्रेन पास करें, इस सवाल को अभी छोड़ना, अभी ध्यान मत देना, तो जिनका बेसिक थोड़ा वीक है यहां ध्यान देना। मान लीजिए ट्रेन, जब दो ट्रेन आपस में क्रॉस कर रही होंगी, या तो वो एक ही दिशा में क्रॉस करती हैं या वो अपोजिट दिशा में। अपोजिट होता है इधर से ये ट्रेन, दूसरी इधर से ऐसे क्रॉस करती हैं, या फिर एक धीमी होती है एक तेज होती है, वो इसको ऐसे क्रॉस कर जाती है। तो दो ही तरीके हैं क्रॉस करने के कि एक ही दिशा में, इसको बोलते हैं एक ही दिशा, दोनों इधर को ही तो जा रही हैं तो इसको बोलते हैं एक ही दिशा में चल रही हैं। एक कहता है अपोजिट डायरेक्शन, तो ऐसे चल रही हैं, विपरीत दिशा। ठीक है बच्चों, तो अब इसमें मैंने जो डायग्राम बनाया है ये एक ही दिशा का बनाया है बच्चों, एक ही दिशा का, कि ये ट्रेन भी इधर को जा रही है, ये ट्रेन भी इधर को जा रही है। जब दोनों एक ही दिशा में जा रही हैं तो हम टाइम कब देखेंगे बच्चों, हम घड़ी में टाइम कब लगाएंगे? हम लगाएंगे जो पिछली वाली तेज आ रही थी, ये मंदी जा रही है, जैसे ही इसके पिछले डिब्बे पर आएगी हम टाइम लगा देंगे। और जब ये इसको यहां तक, इसका पिछला डिब्बा ये वाला हिस्सा यहां नहीं पहुंच जाएगा तब तक नहीं कह सकते क्रॉस कर गई, तब तक नहीं कह सकते ना। तो बच्चों ये बताओ, तो इस ट्रेन को इसे पार करने में कितनी दूर चलना पड़ेगा? बताओ कितनी दूर चलना पड़ेगा? दोनों की लंबाई या एक की लंबाई? दोनों के ही पार करनी पड़ेगी। तो बच्चों एक ही दिशा में भी जाती है तो लंबाई तब भी जुड़ेंगी ही जुड़ेंगी दूरी के लिए। ये बात क्लियर हो गई कि अगर दूरी देखनी है तो दोनों की लंबाई ऐड होंगी ही होंगी।
क्या कई बच्चे ऐसा करते हैं, लंबाई को भी घटा देते हैं आपस में। नहीं नहीं नहीं, ठीक है, लंबाई नहीं घटानी आपस में, लंबाई ऐड होंगी ही होंगी, चाहे दिशा कोई सी भी रहती हो। अब बच्चों अब आती है चाल की बात। अब ये देखिए, ये दौड़ रही है पचास की से, इसे साठ की से दौड़ा दूं तो फिर तो हाथ ही नहीं आएगी ये कभी इसके, आप आएगी खुद बताओ। तो ये इससे अगले वाली कम होगी तभी तो वो क्रॉस कर पाएगी, ठीक है। तो ये अगले वाली मंदी होती है, तो 40 किलोमीटर प्रति घंटा से। बच्चों अगर कोई पूछे कि इन दोनों की चाल ये रही, तो अगर पार करने की कोई चाल पूछे हमसे, पार करने की चाल, तो मैं कहूंगा जो दोनों का डिफरेंस है। डिफरेंस क्यों जी? दोनों की जुड़ भी तो जाती है कहीं कहीं चाल। तो बच्चों इसके लिए आपको क्या करना होगा, ऐसे सोचना होगा कि कहां पर चाल जोड़ते हैं, कहां पर घटाते हैं। मान के चलिए कि आप किसी ट्रेन की या किसी बस की या किसी कार की ऐसे साइड में ही यूं चला रहे हैं, तो अब पीछे से ट्रेन आती है तो आपको पार करने में हो सकता है बहुत देर लगे, इतने तो हो सकता है आप पहुंच भी जाओ जहां आपको जाना था, बहुत देर में पार करे। लेकिन यही ट्रेन यूं आ रही हो और आप यूं जा रहे हो तो बहुत तेजी से पार करेगी, तेजी से पार करेगी। आपने देखा होगा कार और बाइक या कार, दो कार आपस में ऐसे पार कर रही हैं तो बहुत तेजी से पार कर रही हैं, लेकिन जब वो ऐसे पार कर रही होती हैं तो बहुत धीरे धीरे पार करेगी। तो धीरे धीरे पार करने का मतलब है कि बच्चों अगर ये एक ही दिशा में है तो इसकी पार करने की स्पीड इतनी होगी जो दोनों का डिफरेंस है। पार करने की स्पीड 10 की ही होगी। तो यहां इस कंडीशन में मैं कहूंगा कि चाल बच्चों, चाल 50 माइनस चालीस होगी, अर्थात 10 किलोमीटर प्रति घंटा होगी। तो एक बात ये भी नोट कर सकते हैं कि एक ही दिशा में चाल घटती है। तो ऐसे लिखते हैं बच्चे बहुत सारे, और बाकी जो समझते हैं उन्हें जरूरत ही नहीं है लिखने की कि एक ही दिशा में चाल घटेंगी, इसमें कौन सी बड़ी बात है, दिख तो रहा है। और बच्चों यही अपोजिट डायरेक्शन होती, अब मैं अपोजिट की दो चीज मैंने बताई आपको कि लंबाइयां जुड़ेंगी क्योंकि दूरी लानी है, एक ही दिशा होगी तो लंबाई हमने जोड़ी है और चाल हमने क्या की है, घटाई है। और बच्चों इसी चीज को मैं अब ऐसे लिख रहा हूं कि ये ट्रेन इधर को जा रही है, ये ट्रेन इधर को जा रही है, टाइम यहीं देखेंगे, जी हाँ यहीं देखेंगे। अब आप एक ट्रेन पे फोकस कर लो, किसी पे, दूसरी पे मत करो कि हमें इसको पार करने का देखना है, उसको देखना ही नहीं है। तो ये पार कब मानी जाएगी, जब इसका यहां आ जाएगा? नहीं, यहां पहुंच जाएगी, मतलब दोनों का पिछला डिब्बा ऐसे क्रॉस हो जाएगा, तभी तो पार मानी जाएगी। तो आप ये मान के चलो कि ये खड़ी है और ये पार कर रही है, इधर कोई चल रही है, तो तब भी दोनों की लंबाइयां ही जुड़ती हैं। लंबाई हमेशा जुड़ेगी चाहे दिशा कोई सी भी हो। ये बात भी नोट कर लेंगे बच्चों। अगर दूरी निकालनी है तो दिशा में विपरीत हो या एक ही दिशा हो तो लंबाई हमेशा ट्रेन की जुड़ेंगी ही जुड़ेंगी। ठीक है, तो लंबाई हमेशा जुड़ती है। उधर भी मैंने आपको दिखाया, इधर भी मैंने आपको बताया। अब बच्चों ये 50 की से दौड़ रही है और ये 40 की से दौड़ रही है, तो बताइए चाल क्रॉस कैसे करेंगे, तेजी से या धीमे? बहुत तेजी से। और तेजी का मतलब क्या होगा? 50 प्लस 40 की से 90 की स्पीड से। अब जो इसमें आदमी बैठा है ना, उसको लगेगा कि अगली वाली ट्रेन 90 की से गई है मेरे पास से, 40 से नहीं 90 की से, क्योंकि खुद भी तो जा रहा है ना उधर को, तो 90 की से। तो हम यहां पर इस कंडीशन में चाल कहेंगे कि 50 प्लस 40 होगी किलोमीटर प्रति घंटा। तो यानी चाल विपरीत डायरेक्शन में, विपरीत दिशा में बच्चों जुड़ती हैं और एक ही दिशा में घटती हैं। और अगर ये कभी भूल जाओ तो प्रैक्टिकली सोच लेना बस कि हम सोच रहे हैं, ठीक है, ट्रेन के साथ चलें तो देर में पार होंगे, अपोजिट में चलेंगे तो तेजी से पार होंगे। तो अपोजिट में चाल जुड़ती है, एक ही दिशा में चाल घटती है, लेकिन लंबाइयां दोनों ही जगह जुड़ती हैं। ठीक है, क्लियर हो गई बात। बस अब ये सवाल आगे आगे आपके भागने वाले हैं बच्चों। देखिए मैं इस सवाल को अब आपके सामने करने जा रहा हूं, जो बहुत ही आसान सवाल है। और मैं देखूं बच्चों, दो रेलगाड़ियां हैं, एक ये रही और ये जिनकी लंबाइयां भी दे रखी हैं 160 मीटर, और दूसरी की लंबाई बच्चों क्या है 140 मीटर, 140 मीटर, बहुत सही। समांतर पटरियों पर, समांतर पटरियों पर बच्चे सोचते हैं समान दिशा, भाई नहीं, समांतर पटरियों तो ये कहने की आदत है इसकी कि भाई एक इस पटरी पे एक इस पटरी पे, ठीक है, दो बराबर की पटरी है, एक पटरी पे इस पे एक इस पे। अब ये नहीं बताई दिशा कौन सी है। अब आगे देखते हैं विपरीत दिशाओं में, ये है मेन बात। इसका मतलब ये ट्रेन इधर को, ये ट्रेन इधर को, विपरीत दिशाओं में। अब विपरीत दिशा में एक ही बात दिमाग में आती, चाल तो जुड़ेंगी जुड़ेंगी, लंबाइयां तो जुड़ती ही हैं, ये तो आपको पता ही है, दिशा कोई सी भी होती। लेकिन बच्चों एक 77 की से जा रही है, ये 77 किलोमीटर पर आवर, 160 वाली की है ना 77, हाँ, और दूसरी की 67 किलोमीटर पर आवर। तो चाल क्या हो जाएगी बच्चों, चाल क्या होगी, पार करने की चाल बोलते हैं इसको, पार करने की चाल।
क्योंकि ये चाल जोड़ी क्यों है? क्योंकि हमें पार करने की चाल देखनी है, एक दूसरे को किस चाल से पार करेंगी। तो पार करने की चाल 77 प्लस 67 और बच्चों ये हो जाएगा 144 किलोमीटर पर आवर। यही आ रहा है, ठीक है। ये चाल हो गई पार करने की बच्चों, ठीक है। अब क्या है और, और क्या पता है आपको? दूरी पता है। दूरी बताओ बच्चों, यहां से यहां तक की दूरी कितनी हो गई? 300। चाल कितनी हो गई? ये रही। अब क्या चाहिए? समय चाहिए। समय बराबर क्या होता है बच्चों? दूरी कितनी है, तो दूरी के लिए तो 160 प्लस 140, इसमें कोई शक है किसी को? जी नहीं। और बच्चों चाल कितनी है? 144, लेकिन ध्यान रहे ये मीटर है और ये किलोमीटर प्रति घंटा है, तो इसको चेंज करना ही पड़ेगा, करना पड़ेगा ना, पांच बटे अट्ठारह। अब बच्चों अगर आपको 18 का पहाड़ा आता है तो इसको यहीं काट दोगे, ठीक है, अट्ठारह अट्ठे एक सौ चवालीस, तो ऊपर क्या हो गया 300 और नीचे क्या हो गया 40। और अगर ये नहीं कटता तो 18 को ऊपर ले जाता, कोई दिक्कत नहीं है, कटे ना कटे उससे क्या फर्क पड़ता है। तो बच्चों साढ़े सात सेकंड बहुत ही आराम से उत्तर इस सवाल का आ जाएगा। आपने देखा कुछ नहीं है पूरे सवाल में बच्चों, बस ये लाइन है, ये लाइन डायरेक्ट आप इस पे पहुंच सकते हो। एक ज्यादा से ज्यादा 5 सेकंड का सवाल है, 5 सेकंड का, बस समझने की बात, 5 सेकंड में ये सवाल खत्म होते हैं बच्चों। अब अगले सवाल को देखो, अब, अब अगले सवाल को फटाफट बच्चों इस सवाल को कर दो, फटाफट कर दो, टाइम लगना ही नहीं चाहिए। यहां पर व्यक्ति है, टाइम नहीं लगना चाहिए भाई। अपनी ही दिशा का क्या मतलब होता है? सेम या विपरीत? सेम डायरेक्शन, दोनों सेम डायरेक्शन। ये ट्रेन पार कर रही है, ये 20 की चाल है और इसकी 10 की चाल है। समय बताना है, समय बराबर क्या होता है? दूरी बटे चाल। दूरी आपको पता है, व्यक्ति को पार करने के लिए तो अपनी लंबाई ही होती है, इसमें कुछ जुड़ना नहीं है। 180 बटे चालों का अंतर या जोड़ूंगा दोनों को, चाल बताइए 30 होगी या 10 होगी? 10, क्योंकि एक ही दिशा है तो चाल बच्चों 10। क्या ये मीटर प्रति सेकंड है? हाँ, ये जरूर ध्यान रखना। अगर ये किलोमीटर प्रति घंटा होती तो पांच बटे अठारह और करना पड़ता। तो यहां पर तो खुद बनी बनाई दे रखी है उसने, पकी पकाई खीर है बच्चों। इस सवाल में तो कोई दिक्कत ही नहीं है, इसमें तो कुछ है ही नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं, घने आसान सवाल है बच्चों।
देखिए ट्रेन होता ही पूरा चैप्टर आसान है, पूरा चैप्टर आसान होता है बच्चों। देखिए पंद्रहवां सवाल और करते हैं। पूरा चैप्टर बहुत ही आसान चैप्टर होता है ये। एक आदमी ने पांच किलोमीटर प्रति घंटा, देखिए बच्चों, बच्चों आज बफ की शिकायत बच्चों भाई देखना यार, इसको ना ऐप पे बहुत सारे बच्चे शिकायत कर रहे हैं, उनको बोलो हैं नेट दिक्कत कर रहा है, पर यूट्यूब पे तो नहीं आ रही शिकायत किसी की। अच्छा आ रही है अब, हाँ सॉरी गया नेट जा रहा आ रहा है बच्चों, आज आप नेट जा रहा है और आ रहा है। ठीक है, अब तो क्लास खत्म होने वाली है, एक आध सवाल और है, बात करो यार उनसे। ठीक, नेट का ध्यान रखें यार, पढ़ावें, पता नहीं क्या क्या काम करने पड़ते हैं। देखो पांच किलोमीटर प्रति घंटा की गति इस आदमी की है। बच्चों जब आपको चाल निकालनी हो ना ऐसे सवाल में, जब आपको चाल निकालनी हो तो समझ लो ज्यादा सावधान रहना होगा। समय निकालना हो कुछ दिक्कत नहीं है, दूरी निकालनी हो, लंबाई निकालनी हो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जब भी आपको चाल निकालनी होगी किसी की तो थोड़ा सा सावधान रहना है। बस इतनी सी बात कहूंगा। थोड़ा सावधान किस किस बात के लिए कह रहा हूं, बस वो ध्यान दीजिएगा कि देखिए एक की चाल दी है, दूसरे की पूछी है, तो इस चाल का जो एक की दी है बस लास्ट में यूज होगा, बस लास्ट में यूज होगा इस पांच का, और कोई यूज नहीं है बच्चों। लास्ट में या तो ये जुड़ेगी या घटेगी, बस इतना यूज है जब भी आपसे चाल पूछेगा। तो देखना बच्चों, अब देखते हैं कि यहां पर चाल पूछा है, चाल पूछा है, लेकिन जो हमारी चाल आती है बच्चों वो पार करने की चाल आती है, किसी एक की नहीं आती। पार करने की चाल का फॉर्मूला है हमारा दूरी बटे समय। दूरी कितनी, क्योंकि आदमी है तो रेलगाड़ी की लंबाई जितनी होगी वही दूरी होगी, तो 225 मीटर। आदमी को पार करना है ना, तो आदमी की तो जुड़ेगी नहीं, ठीक है, तो रेल की लंबाई वही दूरी है, यही तो पार करना है, बटे कितने समय में पार कर रहा है, सब कुछ पार करने का ही तो दे रखा है, 9 सेकंड में पार हो रही है, तो इसको कहेंगे मीटर बटे सेकंड। तो बच्चों ये पार करने की चाल हमारी आ रही है और मैं कहूंगा ये 25 मीटर प्रति सेकंड, लेकिन उत्तर किलोमीटर प्रति घंटा में है, तो बच्चों मुझे ये तो करना ही पड़ेगा और मैं कहूंगा 90 किलोमीटर पर आवर। पर ध्यान देना बच्चों, ये ट्रेन की चाल नहीं है, ये वो चाल है जो पार करने की है। क्या है ये? पार करने की चाल। क्या ये विपरीत दिशा में पार कर रहे हैं? हाँ जी, एक इधर को एक इधर को। जो पार होंगे, पार होंगे किस चाल से होंगे? दोनों के योग से पार होंगे। बताओ होंगे कि नहीं?
विपरीत दिशा में दोनों के जोड़ से ही तो पार होते हैं। तो नब्बे में किसकी चाल है? रेल प्लस आदमी, क्योंकि पार जब विपरीत में होते हैं तो दोनों की जुड़ती है। तो बच्चों रेल प्लस व्यक्ति, जो भी व्यक्ति है, तो इन दोनों की चालों का योग है ये, दोनों की चालों का योग है ये। अगर व्यक्ति की इसमें पांच है तो बचाओ ट्रेन की कितनी होगी, तो ट्रेन की कितनी होगी। बच्चे लोग यहाँ पिचानवे भी कर देते हैं, ऑप्शन नहीं दिया, एग्जामिनर देता है ऑप्शन, पिचासी भी देता है, पिचानवे भी देता है, क्योंकि बच्चा क्या सोचता है कि विपरीत दिशा है, नब्बे आ गई, पांच वोरी पिचानवे, विपरीत दिशा में जुड़ती हैं, ऐसे सोच जाते हैं बच्चे। भाई ये पार करने की चाल है, इसमें ऑलरेडी जुड़ चुकी है नब्बे में आदमी की, क्योंकि ये पार ही तब होंगे जब योग से, ठीक है। अब नब्बे में एक व्यक्ति की पांच है तो बची कुची ट्रेन की, अर्थात पिचासी ट्रेन की चाल होगी। बहुत सही। और अब कोई डाउट बच्चों आपको चाल में नहीं होना चाहिए। अब देखिए लंबाई पूछ ली है, बस लास्ट सवाल ले लेते हैं आज का, ये वाला, इसी पे दी एंड कर देंगे। सोलहवां सवाल बच्चों फटाफट कर दीजिए। दो चीजें जब पार हो रही हैं तो कोई दिक्कत ही नहीं है बच्चों। नेट में हाँ कुछ देर के लिए ही दिक्कत हुई है, अभी ठीक चल रहा है, ठीक है। और अगर कोई दिक्कत है तो इसको अपलोड कर दिया जाएगा दोबारा से, अगर आपको कहीं भी डिस्टरबेंस हुआ है तो। एसएससी जीडी की आरटीआई का अभी रिप्लाई नहीं आया बच्चे, अभी नहीं आया। हम आपसे ज़्यादा आतुर हैं, हमें आपसे ज़्यादा आपकी चिंता है, आपसे ज़्यादा आपकी चिंता या तो आपके माँ बाप को होती है या फिर हमें है। इस बात को आप कभी भी आजमा लेना। चलिए, दो रेलगाड़ियां क्रम से 40 किलोमीटर प्रति घंटा और 20 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से समान दिशा, तो बच्चों समान दिशा का मतलब है कि चाल घटेंगी, अर्थात 40 माइनस 20, तो पार करने की चाल 20 किलोमीटर प्रति घंटा। ये पार करने की ही आती है दोनों के केस में। ये आप चाल ना लिखें, ये किसी एक की चाल नहीं है, ये पार करने की चाल है, ठीक है। तेज गति से चलने वाली रेलगाड़ी धीरे से चलने वाली रेलगाड़ी में, ओ हो हो क्या कर दिया बच्चों, देखो इसने यही सवाल को घुमाने की कोशिश करी है। तेज चलने वाली रेलगाड़ी क्या समान दिशा में? हाँ, इधर कोई तेज चलने वाली रेलगाड़ी धीमी गति से चलने वाली रेलगाड़ी में बैठे व्यक्ति को, धीमी गति वाली रेलगाड़ी को नहीं, उसमें बैठे व्यक्ति को, तो टाइम कहां देखा जाएगा? रेलगाड़ी के पिछले डिब्बे में नहीं। इस बार टाइम पता कहां देखा?
एक रेल है यहाँ और आदमी बैठा यहाँ, ये बैठा सीट पे अलौथी पलौथी मार के, ये रहा, ठीक है भाई, ये बैठा। तो अब इस ट्रेन में ये भी इधर को जा रही है, तो जितने की से ये ट्रेन जा रही होगी आदमी की चाल हो गई वो एक प्रकार से, हुई या नहीं हुई? या ये नहीं, ये बैठा रहेगा ट्रेन निकल जाएगी? नहीं, ऐसा तो होगा नहीं, तो आदमी भी तो चल रहा है ना। तो इसकी जो चाल है वो आदमी की चाल है, आदमी चल रहा। तो हम जो समझ लो ये ट्रेन है ही नहीं, ट्रेन मिटा दी, बस आदमी है अब ये। अब ये ट्रेन सिर्फ आदमी को पार करेगी, तो इसका मतलब ये अपनी लंबाई को पार करेगी, ये इसकी लंबाई से कोई मतलब नहीं है। अगर इसकी देगा भी तो हमें जरूरत नहीं है इसकी लंबाई की, और ना दे तो भी कोई दिक्कत नहीं है। पर बच्चों लंबाई तो उसने पूछी है तेज वाली की, निकल जाएगी, दूरी निकलेगी, और दूरी में क्या होगी, दूरी क्या होगी, जो इसकी अपनी लंबाई है। आदमी को पार करने में तो दूरी वही होती है जो इसकी अपनी लंबाई है, बिल्कुल। तो बच्चों दूरी बराबर क्या होता है, दूरी इस बार रेल की लंबाई ही आएगी, दूरी बराबर चाल गुणा समय, और चाल कितनी है और समय कितना है जल्दी से बता दीजिए उत्तर। चाल कितनी है, एक ही दिशा में जा रहे हैं तो चाल बच्चों 20 की है, पांच बटे अठारह इसलिए करूंगा क्योंकि समय सेकंड में दिया है, समय कहां दिया है, 5 सेकंड बच्चों ये रहा। तो अगर मैं देखूं तो ये रेलगाड़ी की लंबाई ही आएगी, ये दोनों की लंबाई नहीं आएगी। अगर रेल को पार कर रही होती तो ये दोनों की लंबाई होती, लेकिन अगर वो आदमी को पार कर रही है तो सिर्फ अपनी लंबाई को पार कर रही है। यही तो सिखा रहा हूं आज सुबह से ही। तो दो पंज, यहां दो से काट दो दस बार, दो से नौ बार, और पचास पंजे ढाई सौ बटे नौ, और ढाई सौ बटे नौ अगर मैं काटूं बच्चों इसको, दस पंजे पचास पंजे ढाई सौ हैं, क्या कह रहे हो, तीन से, अच्छा उत्तर बता रहे हो, ये लो, ये आ रहा, ठीक है मान ली तुम्हारी, ये लो भाई। तो सत्ताईस बार भाग जाएगा, सत्ताईस बार सात शेष बचेगा और नौ से भाग दिया था, ये रहा सत्ताईस सही सात बटे नौ मीटर, ये इस रेल की लंबाई होगी बच्चों। तो आज के सवाल बच्चों ये रहे, इतना ही सवाल आज आपको करवाने थे। और कुछ और बड़े-बड़े सवाल क्या हो सकते हैं ट्रेन में, तो टोटल चौबीस पच्चीस सवाल हैं, आठ नौ सवाल और हैं, उनको थोड़ा और ले लेंगे कल। बड़े से बड़ा क्या हो सकता है वो कल ले लेंगे, और फिर नया चैप्टर शुरू होगा कल, बोट एंड स्ट्रीम का, यानी धारा नाव का। चलिए बच्चों।